नमस्कार। दूरदर्शन हिमाचल के कार्यक्रम कृषि दर्शन में आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, कृषि विकास को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार लगातार कार्य कर रही है और किसानों की खुशहाली और उनकी आय को बढ़ाने के लिए समय-समय पर नई योजनाएँ भी बना रही हैं। इसी में शामिल है एक योजना जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। हमारे आज के कार्यक्रम का विषय है कृषि के समग्र विकास हेतु हिम उन्नति योजना। इस विषय पर जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है कृषि निदेशालय बालूगंज शिमला के संयुक्त निदेशक डॉक्टर सुरेश कुमार शर्मा जी। सर, आज का आपका आज के कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
स्मृति जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर
मेरी ओर से प्रदेश के सभी किसान भाई बहनों को नमस्कार।
जी।
जी।
सर, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये हिम उन्नति योजना है क्या?
हाँ जी, हम आज जो यहाँ पे एक नई योजना की जो चर्चा करने जा रहे हैं, जिसका जो नाम है वो हिम उन्नति योजना है।
जी। जी।
इससे पहले कि हम विस्तृत रूप से हिम उन्नति योजना के बारे में चर्चा करें, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश के जितने भी यहाँ पे जो जलवायु के हिसाब से बात करते हैं या यहाँ की हम जो परिस्थितियों के हिसाब से बात करते हैं, तो एक जो है कि कृषि प्रधान राज्य है, जहाँ पे लगभग कुल आबादी का सत्तर प्रतिशत जो लोग जो हैं वो कृषि से सीधे तौर पे या इनडायरेक्ट रूप से जुड़े हुए हैं।
जी। जी। जी।
और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो प्रदेश में कुल लगभग हमारे नौ लाख सतानवे हज़ार किसान परिवार हैं, जो कि लगभग नौ लाख चौवालीस लाख हेक्टेयर क्षेत्र पर कृषि करते हैं।
जी, बिल्कुल।
और हमारे जो यहाँ के प्रदेश के जो किसान भाई बहन हैं, वो उसमें से नब्बे प्रतिशत किसान जो हैं सीमांत वर्ग व लघु किस्म के हैं, जिनके पास बहुत ही कम कृषि योग्य भूमि है और उस अगर कृषि योग्य भूमि के ऊपर भी उनको कई चुनौतियों का, कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
जी। जी।
उसमें से जो सबसे पहले जो उनके सामने जो चुनौती है वो है कि हमारा जो सिंचित क्षेत्र है वो बहुत कम है, वो प्रदेश में लगभग बाईस प्रतिशत के आसपास है, जिसमें जैसे आजकल सूखे का मौसम चला हुआ है, बारिश नहीं हो रही है, तो वहाँ पे किसानों को बहुत ही जो उनकी जो फसलें जो हैं उनको जो है वो आर्थिक रूप से हानि उठानी पड़ती है।
जी। जी। जी।
इसी तरह से जो हमारी किसानों की जो भूमि जो है उनके पास जोत का आकार छोटा है, वो भी बिखरा हुआ है।
जी।
और साथ में जैसे हम सभी जानते हैं कि प्रदेश का जो हमारा पहाड़ी क्षेत्र है, जहाँ पे जो हमारे चार कृषि भूगोलीय खंड है, उनमें भी अगर हम बात देखते हैं तो यहाँ पे अलग-अलग तरह की समस्या हैं। कहीं पे हमारे खेत इतने छोटे हैं, पहाड़ी नुमा है, जहाँ पे हमें आधुनिक मशीनरी का उपयोग नहीं कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
कई जगह जो है वो आवारा पशुओं की समस्या है, कई जगह हमें जंगली जानवरों की समस्याओं का सामना किसानों को करना पड़ रहा है, जिसके फलस्वरूप प्रदेश में किसान जो हैं या खासकर जो युवा जो पीढ़ी है वो कृषि से विमुख हो रही है।
जी। जी।
तो इन समस्याओं को देखते हुए प्रदेश सरकार द्वारा और केंद्रीय सरकार द्वारा कई योजनाएँ क्रियान्वित की जा रही हैं, लेकिन इनका समुचित लाभ अभी तक किसानों को नहीं मिल पा रहा है।
जी। जी। जी।
इसी परिप्रेक्ष्य में इसके देखते हुए वर्तमान सरकार ने वर्ष 2023 में एक नई योजना, जिसको हम हिम उन्नति योजना कहते हैं, की शुरुआत की है।
जी। जी।
इस योजना के अंतर्गत कृषि के समग्र विकास और इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट के लिए एक बृहद योजना तैयार की गई है, जो कि कृषि विभाग, पशुपालन विभाग, बागवानी विभाग और ग्रामीण विकास विभाग के समन्वय के साथ क्रियान्वित की जाएगी।
जी। जी।
तो इस योजना को क्रियान्वित करने के लिए प्रदेश सरकार ने 150 करोड़ रुपए का जो है वो एक बजट का प्रावधान इसमें घोषणा की है कि आगामी तीन वर्षों में प्रदेश में इस योजना के अंतर्गत कृषि के समग्र विकास हेतु 150 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे।
जी। जी। जी।
जी।
जी तो सर इस जो ये योजना है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है और विभाग इसको उद्देश्य को पूरा करने के लिए किस प्रकार से कार्य कर रहा है?
हाँ, इस हिम उन्नति योजना के तहत अगर हम बात करते हैं कि अब तक जो जितनी भी योजनाएं यहाँ पे प्रदेश में चलाई जा रही थी, तो ये देखा गया कि किसानों को इन योजनाओं के बावजूद भी कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है।
जी। जी बिल्कुल।
तो एक प्रदेश में एक क्लस्टर बेस पे, एरिया जो बेस पे एक स्कीम बनाई गई, ताकि हम एक फोकस्ड इंटरवेंशन के साथ वो सब गतिविधियाँ वहाँ पे करें, ताकि किसानों की आय को बढ़ाया जा सके।
जी। जी। जी।
और वहाँ पे जो है हम एक जो स्पेसिफिक कमोडिटी बेस्ड फसलों को उगाएंगे और उसके पूरा मार्केटिंग से लेके, उसके उत्पादन से लेके, उसके साथ उसमें क्या-क्या हमें इनपुट चाहिए, वो सारा प्रबंधन कैसे करना है और उस क्षेत्र में जो वो क्लस्टर चिन्हित किए गए हैं उनमें क्या-क्या कठिनाइयाँ हैं, क्या-क्या गैप्स हैं, उनको कैसे पूरा करेंगे।
जी। जी। जी।
तो इस उद्देश्य के साथ ये इस परियोजना को जो है प्रदेश में क्रियान्वित किया जा रहा है।
जी, तो सर जैसे आपने क्लस्टर की बात की है तो ये इन क्लस्टर के बारे में जानना चाहेंगे ये किस तरह के हैं और ये जो क्लस्टर है वो किन किन क्षेत्रों को इसमें शामिल किया गया है?
जी हाँ, हम हिम उन्नति योजना के अंतर्गत प्रदेश में कुल 2600 क्लस्टर चिन्हित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत जो सीधे तौर पर कृषि विभाग की जो गतिविधियां हैं, जहां पे फसल विविधीकरण को प्रोत्साहन दिया जाएगा, कम्युनिटी बेस्ड जो फसलें, कम्युनिटी बेस्ड जो अप्रोच है उसको बढ़ावा दिया जाएगा।
जी।
तो इसके लिए 1200 क्लस्टर प्रदेश के 12 जिलों में क्रियान्वित किए जाएंगे, जो कृषि विभाग के माध्यम से किए जाएंगे।
जी। अच्छा।
इसके साथ साथ 1100 क्लस्टर हमारे जो प्राकृतिक खेती के ऊपर केंद्रित रहेंगे और 300 क्लस्टर जो है हमारी जो एक जायका जापान के सहयोग से एक परियोजना क्रियान्वित की जा रही है, उसके अंतर्गत प्रदेश के 12 जिलों में क्रियान्वित किए जाएंगे।
जी। जी।
तो अब तक जो हम बात करते हैं कि एक सौ सतासी क्लस्टर जो हैं प्रदेश में चिन्हित किए जा चुके हैं, जहाँ पे कुछ गतिविधियाँ जो हैं, जैसे उन क्लस्टर का कैसे संगठन करना है, उनमें कितने किसान हैं, वो जो है कि वो आइडेंटिफाइड कर लिए गए हैं।
जी। जी।
इसके साथ साथ ये क्लस्टर का जो आकार है वो 40 बीघे का होगा।
अच्छा।
इस 40 बीघे के क्षेत्र में एक पूरी तरह से चिन्हित किया जाएगा कि उस क्षेत्र में कृषि से संबंधित तथा अन्य पशुपालन, बागवानी या अन्य कोई भी जो समस्या होगी वो भी उस गैप को भी चिन्हित किया जाएगा। और जो कार्य, जो गतिविधियां कृषि विभाग के क्षेत्र में नहीं आती हैं वो संबंधित विभागों को जो है साझा की जाएंगी, ताकि हम सब मिलकर जितने भी कृषि या कृषि से संबंधित जो और अन्य विभाग हैं, चाहे वो पशुपालन, बागवानी है, सब मिलकर काम करें और हम किसानों की आमदन को निश्चित रूप से बढ़ा सकें।
जी। जी, ये बेसिकली एक तरह से ब्रिज का काम करेगी।
जी।
जी, तो सर जैसे अम, यहाँ पे किसानों का जितनी भी योजनाएं जो बनाई गई हैं उनका मुख्य उद्देश्य ये भी होता है कि किसानों की आय को बढ़ाना। तो इस योजना के अंतर्गत ये किस तरह से ये किया जा सकता है, किस तरह से जो किसानों की जो आमदनी है वो बढ़ेगी इससे?
हाँ, इसमें हम जैसे बात कर रहे हैं कि प्रदेश में 2600 जो क्लस्टर जो हैं वो चिन्हित किए गए हैं।
जी।
इन क्लस्टर के अंतर्गत जो हमारा एक 40 बीघे का एक क्लस्टर होगा, इसमें जितने भी किसान उस क्लस्टर के अंतर्गत आएंगे उन किसानों का एक समूह बनाया जाएगा।
जी। अच्छा।
और उस समूह के साथ हमारे जो ग्रामीण स्तर पे जो कृषि अधिकारी हैं वो उनके साथ मिलकर चर्चा करेंगे और ये वहाँ के जितने भी जो रिसोर्सेज हैं उनकी मैपिंग करेंगे, जीआईएस बेस्ड मैपिंग करेंगे, ताकि वहाँ के हमें कौन कौन से रिसोर्सेज हैं और किस किस्म के वहाँ पे गैप हैं और किसानों की क्या ज़रूरत है।
जी। जी।
और इसको जो है कि हम वहाँ पे जो जितनी भी कृषि की जो कमर्शियल जो क्रॉप्स वहाँ पे प्रोड्यूस करेंगे वो मार्केट बेस्ड करेंगे, ताकि किसानों को उनका मार्केट में उचित दाम मिल सके।
जी।
और वो जो क्लस्टर जो वहाँ पे होंगे जब मिलकर काम करेंगे तो चाहे वहाँ पे कृषि क्षेत्र के जो इनपुट मैनेजमेंट का इशू है, चाहे वो प्रोडक्शन का इशू है, चाहे वो मार्केटिंग का इशू है, तो वो जो उनकी जितनी भी प्रॉब्लम आती है तो उनके डोर स्टेप पे किसानों को उनकी समस्याओं का समाधान देने का प्रयास किया जाएगा।
जी। जी। जी, तो सर जो ये क्लस्टर है उसमें किस तरह से ये जो किसान है उनको आर्थिक सहायता या फिर किस तरह से प्रोत्साहन मिलेगा?
हाँ, इसमें हम हर एक क्लस्टर के लिए प्रतिवर्ष आठ से दस लाख रुपए प्रतिवर्ष जो है वो खर्च करने का प्रावधान है।
जी।
मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इसमें जो वहाँ क्लस्टर में जो मुख्य गतिविधियाँ होंगी, एक तो हमारी फोकस इंटरवेंशन तो है ही है, साथ में उन किसानों का वहाँ पे जो क्लस्टर के जो किसान हैं उनका प्रशिक्षण है या जो एक्सपोजर बेस्ड जो हम भ्रमण कार्यक्रम है, ताकि किसानों को अपने विषय के बारे में जो उनको लगता है कि इसकी जानकारी चाहिए उसके बारे में हमारे जो विशेषज्ञ हैं उनसे जानकारी मिल सके।
जी। हम्म। जी। जी।
थोड़ा सा मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इस जो योजना का जो क्रियान्वयन है, कैसे इसको इम्प्लीमेंट करना है, उसका भी मैं आप बताना चाहूँगा कि ये योजना जो है कि किस कैसे जो है कि स्टेट लेवल से लेके ग्रामीण स्तर तक या किसान के स्तर तक कैसे क्रियान्वित की जाएगी।
जी। जी।
तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ तो हमारे यहाँ पे प्रदेश स्तर पे एक हाई पावर कमेटी बनाई गई है, जो कि हमारे माननीय कृषि मंत्री की अध्यक्षता में है, जिसमें हमारे ग्रामीण विकास बागवानी के जो मंत्री हैं वो भी उस हाई पावर कमेटी के सदस्य हैं और साथ में कृषि विभाग और पशुपालन विभाग के जो कृषि के नाम डायरेक्टर्स हैं वो भी इसके मेंबर्स हैं।
अच्छा।
इसी तरह से जो दूसरी जो कमेटी एक और बनाई गई है, जो इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन कमेटी है, जो हम समन्वय की बात कर रहे थे कि हम एक दूसरे जो जितने भी हमारे स्टेक होल्डर सहयोगी विभाग हैं, चाहे वो बागवानी है, पशुपालन है या ग्रामीण विकास है, उनके साथ कैसे कोऑर्डिनेशन करना है, तो उस लेवल की भी एक स्टेट लेवल पे एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई है, जो हमारे सेक्रेटरी एग्रीकल्चर की अध्यक्षता में क्रिया उसके जो चेयरमैन होंगे, ताकि हम स्टेट लेवल पे कैसे इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन करें।
जी। जी।
और उसके साथ जो तीसरी जो चीज़ आ जाती है, जो हमारे डायरेक्टरेट लेवल पे कृषि के जो निदेशक हैं उनकी अध्यक्षता में एक जो है स्टेट कोर टीम बनाई गई है, जो कि स्टेट लेवल पे इस हिमोन्नति योजना का कैसे क्रियान्वयन करना है, वो उसके जो है कौन कौन से जो है एक नोडल ऑफिसर हैं जो समय समय पर जो है कि इसकी गतिविधियों का जो है कि मॉनिटरिंग करेंगे कि और क्या क्या इसमें सुझाव, क्या क्या चीज़ें चेंज करनी है वो करेंगे।
जी।
और उसके साथ हमारा जिला स्तर पे भी एक कमेटी बनाई गई है, जिस कमेटी में जो है संबंधित जिला के जो जिला अधिकारी हैं, जो डिप्टी कमिश्नर हैं, वो उसके अध्यक्ष होंगे। और हमारे जो उप निदेशक कृषि हैं, हमारे कृषि विज्ञान केंद्र हैं उस जिला के, हमारे और भी जो अन्य जो सहयोगी विभागों के जो अधिकारी हैं जिला स्तर पे, वो उस कमेटी में मेंबर होंगे, ताकि हम एक स्टेट लेवल से लेके जिला स्तर तक जो है कि सारे जो है एक कोऑर्डिनेटेड वे में काम कर सके।
जी।
तो इस तरह से इस योजना का क्रियान्वयन रहेगा। उसके नीचे अगर हम बात करते हैं, जिला स्तर से नीचे हम खंड स्तर पे बात करते हैं या मंडल स्तर, उपमंडल स्तर पे बात करते हैं, तो वहाँ पे भी एक कमेटी बनाई गई है जो अपने अपने उपमंडल या खंड स्तर पर जो है कि उस कैसे कैसे इस क्लस्टर की कार्य योजना होगी, उनके जो संबंधित एरियाज हैं वो होंगे। और सबसे जो महत्वपूर्ण बात है कि जो हमारा जो ये सबसे जो नीचे जो कड़ी है, जो हम क्लस्टर की बात करते हैं जहाँ पे किसान जुड़े हैं, उसमें चाहे वो एक क्लस्टर में दस किसान होंगे चाहे बीस होंगे, जितने भी किसान उसमें सम्मिलित होंगे वो सभी जो है इस योजना में लाभ के पात्र होंगे। और यह योजना सभी के लिए एक समान रूप से क्रियान्वित की जाएगी। और इसमें भी जो प्रेफरेंस दिया गया है कि ताकि वहाँ पे हम जो क्लस्टर बेस पे जो है, चाहे वो हमारे जो किसान हैं, उसके साथ कृषि सखी हैं, पशु सखी हैं, उनको भी इसमें जो है सम्मिलित किया गया है, ताकि एक मिलकर जो है को कार्य करके हम किसानों को जो है उनके जो है कि घर द्वार पे उनकी समस्याओं का निदान करें। और जो वहाँ पे जो क्लस्टर में जो गैप्स आइडेंटिफाइड किए गए हैं उन क्लस्टर के लिए जो कृषि विभाग के कार्य क्षेत्र में आते हैं हम आ, उनका जो है कि वो कृषि विभाग जो है समाधान करेगा और जो कृषि विभाग के कार्य क्षेत्र में नहीं आते हैं वो संबंधित विभागों को जो है वो भेजे जाएंगे ताकि वो अपनी योजनाओं के अंतर्गत किसानों को लाभान्वित कर सके।
जी। जी। जी, इससे खंड से लेकर जो स्टेट लेवल है उनमें लिंक बना रहेगा और जो भी किसानों की समस्या है उनका अ, समाधान हो सकता है।
जी हाँ, इसमें एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जब हम क्लस्टर बेस से लेके खंड स्तर पर, जिला स्तर पर या राज्य स्तर पर या सरकार के स्तर पर, हाँ, ये जो है कि एक समयबद्ध तरीके से जो है इसको जो कि निश्चित किया गया है कि इस समय में ये गतिविधि होगी या जो हमारा जो इसकी जो प्लान है वो बनानी होगी और इसका जो है क्रियान्वयन करना होगा।
जी। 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 जी।
और एक साथ एक चीज़ और भी है कि कुछ क्लस्टर में हो सकता है कि इस तरह की डिमांड किसानों की आती है कि उनको हटके कोई चीज़ जो हमारी योजनाओं में सम्मिलित नहीं है, तो हम तीन साल के लिए इस योजना को बना रहे हैं कि एक क्लस्टर में जो कार्य जो है तीन साल तक करेंगे ताकि किसान अपने जो है कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो है जनरेट कर सके।
जी। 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 जी।
और हमारा ये भी एक उद्देश्य है कि हम इसमें जो है किसान जो है कि अपने किसानों को जो है स्वरोजगार उपलब्ध करवाएं।
जी, तो सर जैसे कई बार होता है कि किसान खेती करते हुए कोई दुर्घटना हो जाती है या फिर भूमि का कोई नुकसान हो जाता है, तो क्या इस योजना के अंतर्गत कोई इसके लिए मुआवजे का प्रावधान या कुछ प्रावधान है आर्थिक सहायता का?
आ, जी नहीं, इस योजना के अंतर्गत सीधे तौर पर ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन विभाग की जो अन्य स्कीमें जो क्रियान्वित की जा रही हैं, जिसमें मुख्यमंत्री किसान एवं खेतिहर मजदूर सुरक्षा योजना है जो प्रदेश सरकार द्वारा ही वित्त पोषित है।
अच्छा। जी। जी।
तो इस योजना के अंतर्गत अगर कोई किसान या मजदूर खेत में काम करते हुए उसको कोई चोट लग जाती है, किसी की हाथ की उंगली कट जाती है, किसी की, की और कोई गिर के कोई चोट लग जाती है, किसी की जो है वो हड्डी टूट जाती है या कोई परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है, या फिर कई बार कोई एक्सीडेंट से कोई अनहोनी घटना मृत्यु भी हो सकती है, तो इस केस में दस हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपए तक का जो है वो सहायता प्रदान की जाती है।
जी। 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 अच्छा।
और उसके लिए भी ये है कि कोई भी किसान प्रदेश का अगर इस तरह के किसी को भी कोई इस तरह का काम करते हुए कोई ऐसी कोई दुर्घटना होती है तो वो अपने नज़दीक की जो कृषि प्रसार अधिकारी, किसी विकास अधिकारी से संपर्क कर सकता है और सरकार इसमें जो है वह सहायता देती है।
जी। जी। जी।
और इसके अलावा जो आप बात कर रहे थे दूसरा कि अगर कोई भूमि कटाव या इस तरह का नुकसान हो जाता है, कई बार प्राकृतिक आपदाओं के साथ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, तो ये भी हमारी जो अन्य जो विभाग की जो स्कीमें हैं वहाँ पे किसानों को जो है इस तरह की सुविधा दी जाती है।
जी, बिल्कुल।
हालांकि हिम उन्नति योजना के अंतर्गत इस तरह का प्रावधान जी जी।
सीधे तौर पे इसके नहीं है प्रावधान। जी, तो जैसे खेती में इस में खेती में नई तकनीकों का भी इस्तेमाल करने का बढ़ावा दिया जा रहा है, तो फिर जैसे हिमाचल की अगर हम बात करते हैं तो ये अधिकतर पहाड़ी क्षेत्र है, तो यहाँ पे किस तरह की नई तकनीकों का इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर जो मशीनरी होती है, किस तरह की मशीनरी का हिमाचल में जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में इस्तेमाल किया जा सकता है?
जी, हिम उन्नति योजना का के अंतर्गत जो हमारा एक जो एक फोकस इंटरवेंशन की हम बात कर रहे हैं, तो इसके अंतर्गत हमारा यही एक ऑब्जेक्टिव भी है कि हम इस तरह की किसानों को जो है वो मशीनरी की बात है वो उपलब्ध कराएँ, ताकि वो जो अपनी जो कृषि की जो गतिविधियाँ हैं वो सामान्य रूप से सुचारू रूप से कर सके।
जी। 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 जी।
क्योंकि हम दिन प्रतिदिन देखते हैं कि बहुत से कार्य ऐसे होते हैं कृषि में जो कि लेबर द्वारा करना मुश्किल हो जाता है और लेबर की जो है कि प्रॉब्लम भी रहती है कि नहीं अवेलेबल हो पाती है। तो उन सब कठिनाइयों को कैसे दूर किया जाता है, तो इसके लिए हम एक फोकस इंटरवेंशन के थ्रू या जो हमारी राज्य कृषि यंत्रीकरण योजना जो क्रियान्वित की जा रही है, या फिर जो कि एक और है हमारी जो स्मैम की जो योजना है, तो उसके अंतर्गत किसानों को मशीनरी के लिए भी पचास प्रतिशत तक अनुदान दिया जाता है, जिसके लिए किसान हमारे किसान भाई बहन सीधे तौर पर कृषि विभाग के पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और वहाँ पे सारी इसकी जानकारी दी गई है कौन कौन सी मशीनरी उपलब्ध है, उसके ऊपर जो है कि अनुदान कितना उपलब्ध है।
जी, बिल्कुल। जी। जी।
और ख़ासकर हम प्रदेश में ऐसी छोटी मशीनरी को प्रोत्साहित कर रहे हैं जो कि हमारे पहाड़ी क्षेत्र के हिसाब से सुविधाजनक हो।
पोर्टेबल हो जो।
जी।
जी, तो सर जैसे हम योजना की बात कर रहे हैं तो योजना से जो लाभ प्राप्त करना चाह रहे हैं किसान, वो किस तरह से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस तरह से लाभ प्राप्त कर सकते हैं इस हिम उन्नति योजना से?
हाँ, अभी हम अगर बात करते हैं तो जैसे पायलट बेसिस पे हमने प्रदेश में 2600 क्लस्टर जो चिन्हित किए गए हैं, उन 2600 क्लस्टर में जितने भी किसान इसमें सम्मिलित होंगे, तो अभी हम ऑन एन एवरेज ये बात लेके चले हुए हैं कि एक क्लस्टर में 20 से 25 किसान इसमें सम्मिलित होंगे।
जी। जी।
तो इस हिसाब से हम बात करते हैं तो जितने भी किसान उस क्लस्टर में आएंगे वो सारे इस योजना के लिए से, से लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा जो क्लस्टर के बाहर के जो क्षेत्र बच जाते हैं, तो आगे आने वाले समय में इस योजना को उन इस योजना की सफलता को देखते हुए उन क्षेत्रों में भी उन क्षेत्रों को भी इसमें सम्मिलित किया जाएगा।
जी। जी।
तो ये इस तरह से जो है क्रियान्वित की जाएगी।
जी, तो सर जैसे किसान होते हैं, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो कि कम, उनके पास एरिया कम है, लैंड कम है और उसमें वो खेती करते हैं, तो जो उनके उत्पाद होते हैं उनके पास समस्या ये आती है कि या तो वो बाज़ार में नहीं दे पा पहुंचा पाते हैं अपना जो फसल है, या फिर अगर वो पहुंचा देते हैं तो उनको सही दाम नहीं मिलता उसका। तो इस चीज़ के लिए किस तरह से उनको समर्थन मिलेगा या प्रोत्साहन मिलेगा, किस तरह की मदद मिलेगी किसानों को?
हाँ जी, इसमें जैसे हम बात करते हैं कि जो क्लस्टर में जो है हम बोल कमोडिटी बेस्ड प्रोडक्शन की बात करते हैं, commodity and market based production system की।
जी।
तो जो हम एक क्लस्टर में जब सारे लोग 20-25 लोग मिलके एक तरह की फसल उगाएंगे तो हम बाज़ार में हमें उसकी जो कहाँ पे डिमांड है हम उसको वहाँ पे जाके उचित मूल्य पर बेच सकते हैं।
जी। जी।
और इसके साथ साथ जो क्लस्टर्स हैं इनको हम मिला के इंटीग्रेट करके एक किसानों का जो है कि एक समूह बना सकते हैं या और उन समूह को मिला के फिर हम FPO farmers producer organisation बना सकते हैं।
जी। जी।
उसके साथ लिंकेज करके एक जो है कि एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप करके ताकि किसान अपना पैदावार से लेके बाज़ार तक एक समुचित प्रबंधन करे और जो पैसा जो था वो कम से कम जो है कि 20-25 प्रतिशत जो है किसान जैसे उसमें उसमें इनपुट खरीदने हैं जो फसल उत्पादन के लिए उसको चाहिए उसके ऊपर बचा सकता है।
जी।
और अगर उसके बाद वो मार्केट बेस्ड प्रोडक्शन करता है तो उसको अच्छे दाम मिलेंगे और निश्चित रूप से अगर इस योजना के तहत किसानों को जो है उनकी आमदन में इजाफा होगा।
जी, तो सर जो ये क्लस्टर की हम बात कर रहे हैं, जो हिमोन्नति योजना में क्लस्टर बनाए जा रहे हैं, उसमें अगर हम लागत की बात करें तो उसमें लागत कितनी लग रही है और उससे किसानों को कितना लाभ प्राप्त हो सकता है?
हाँ, इसमें अगर हम बात करते हैं, जैसे मैंने शुरू में ही बात की कि एक क्लस्टर में हम प्रति वर्ष आठ से दस लाख रुपए सरकार की तरफ से सहायता दी जाएगी और ये एक क्लस्टर में हम तीन वर्षों तक ही इंटरवेंशन करेंगे ताकि किसानों को वहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट भी किया जाए, उनको ट्रेनिंग भी दी जाए और साथ ही साथ जो वहाँ पे जो उनकी जो गतिविधियाँ हैं वो अपने आप में सेल्फ रिलायंट बन जाए, एक एंटरप्रेन्योरशिप के रूप में वो डेवलप हो जाए।
जी। जी।
तो ये इस तरह से हम उनको जो है ये सहायता देंगे तीन सालों तक, ताकि वो अपने पाँव पे खुद खड़े होकर अपनी जो है था कि उसके लिए जो है कि आगे वो स्वयं अपने आप को जो है वो सेल्फ सस्टेन करे।
जी। जी, तो सर क्या इसके लिए कोई ट्रेनिंग या कोई कैंप्स भी लगाए जा रहे हैं जिससे लोग जो किसान हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके और वो इसमें खेती में स्पेशली आगे बढ़ सके, और जो युवा है, जैसे आपने कहा कि युवाओं का इंटरेस्ट थोड़ा कम हो रहा है खेती में, तो वो भी बढ़ा रहे हैं?
हाँ, इसमें खास करके ये प्रावधान रखा गया है कि उस क्षेत्र में जो क्लस्टर है हमारा, क्लस्टर के किसानों का उनकी ट्रेनिंग भी की जाएगी जो उनकी ज़रूरत है, ज़रूरत के मुताबिक, और साथ ही साथ उनके एक्सपोजर विजिट भी करवाए जाएंगे और साथ ही साथ वहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन भी लगाए जाएंगे नई टेक्नोलॉजी को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए।
जी। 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 जी।
और इसमें एक चीज़ और जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे एक तो फाइनेंशियल इंटरवेंशन है जो हम बात कर रहे हैं, आठ से दस लाख रुपए प्रति वर्ष करेंगे।
जी।
इसके अलावा बहुत सी चीज़ें ऐसे हैं कि जहाँ पे नॉन फाइनेंशियल इंटरवेंशन है, जहाँ पे किसानों को सिर्फ एक समय पे एक जो है कि सही जानकारी चाहिए।
जी।
जैसे उनकी फसल में कोई बीमारी आ जाती है तो उसको कैसे मैनेज करना है, या उनकी जो भूमि की उर्वरकता शक्ति है उसको कैसे मेंटेन करना है, उनकी सॉइल हेल्थ का जो टेस्टिंग का है। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि जहाँ पे एक हमें पैसे की ज़रूरत नहीं है, जिसको हम नॉन फाइनेंशियल इंटरवेंशन बोलते हैं, वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे की जाएंगी ताकि सारी चीज़ें सिर्फ पैसे से ही समाधान नहीं होता है, कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि जो समय पर अगर किसान को एक जानकारी मिल जाती है कि कौन सी फसल किस समय पे उगानी है और उसकी मार्केटिंग कहाँ पे करनी है और उसकी मार्केटिंग करने से पहले उसमें वैल्यू एडिशन कैसे करना है, अगर ये सारी चीज़ें करते हैं और उस चेन को, सप्लाई चेन को कैसे मेंटेन करना है, तो एक बिजनेस के रूप में जब वो डेवलप हो जाएगा तो वो तो निश्चित रूप से किसान जो है वो आर्थिक रूप से सुदृढ़ होगा।
जी। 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 जी, बहुत बढ़िया सर, जो आपने बताया कि किसान किस तरह से अपनी ही खुद की मदद कर सकता है। और सर अगर हम बात करें जैसे जो ये योजना है इसमें किस तरह से कार्य हो रहा है कि अभी तक का जो सक्सेस रेट है वो कितना है? जैसे ये जो योजना है वो 2023-24 में इंट्रोड्यूस की गई थी, तो इसका सक्सेस रेट या फिर अगर हम देखें कितना लाभकारी ये सिद्ध हुआ है अभी तक?
हाँ, अभी तक अगर हम बात करते हैं तो जैसे ये योजना अप्रैल 2023 में जो था इस योजना की जो है शुरुआत की गई थी, उसके ऊपर इस योजना के बारे में कार्य किया गया।
जी। जी।
और जुलाई में ये योजना जो था कि धरातल तौर पे जो था कि ये जितने भी हमारे जो क्लस्टर थे, ये हमारे जो जिला स्तर या खंड स्तर पे जो अधिकारी थे तो उन्होंने इसको जो था चिन्हित किया और उसके बाद वहाँ पे उनके सभी क्लस्टर्स की जो था रिसोर्स मैपिंग स्टार्ट की कि वहाँ की मिट्टी कैसी है, पानी कितना अवेलेबल है, जैसे हम बात कर रहे थे कि अगर भूमि कैसी है, सारी चीज़ों के ऊपर जो है वो उन्होंने रिसोर्स मैपिंग किया।
जी। जी।
अब अब वहाँ पे जब ये सारी चीज़ें वहाँ पे शुरुआत की गई, उसके बाद इसका जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप था स्कीम का वो बनाया गया।
जी।
और जस्ट टू इस स्कीम को स्टार्ट करने के लिए ताकि लोगों को पता लगे कि कैसे शुरुआत कर रहे हैं, तो प्रदेश में जो था कि खरीफ में और रबी में एक सौ सतासी क्लस्टर के ऊपर जो है वो कार्य किया जा रहा है प्रदेश के बारह के बारह जिलों में।
जी। जी, तो सर विभाग द्वारा और कौन-कौन सी अलग योजनाएँ हैं? एक तो ये हिमोन्नति योजना है और और कौन सी योजनाएँ हैं जो कि लाभान्वित लाभ प्राप्त करवा रही है किसानों को?
हाँ, इसके साथ एक हिमोन्नति ये योजना जो है ये प्रदेश सरकार की एक नई पहल है कृषि के समग्र विकास हेतु।
जी। जी।
ये एक हटके योजना तैयार की गई है।
जी।
इसके अलावा केंद्रीय प्रायोजित और राज्य प्रायोजित जो स्कीमें हैं कृषि के विकास के लिए वो क्रियान्वित की जा रही हैं। इनमें मुख्य रूप से अगर हम बात करते हैं तो एक हमारे यहाँ प्रदेश में जो फसल विविधीकरण को प्रोत्साहन देने के लिए जैका से फंडेड एक योजना क्रियान्वित की जा रही है, जिसके अंतर्गत हम 300 क्लस्टर डेवलप करेंगे और इन क्लस्टर्स के अंतर्गत जो जैका के जो क्लस्टर्स होंगे ये भी चिन्हित क्षेत्र हैं, तो यहाँ पे जो है कि सिंचाई सुविधाओं का विकास किया जाएगा।
जी। जी। जी।
उसके बाद किसानों की जो है वो कैपेसिटी बिल्डिंग जो ट्रेनिंग की बात करते हैं वो की जाएगी। डिफरेंट जो कौन-कौन सी फसलें वहाँ पे उगानी चाहिए, किस समय पे उगानी चाहिए, उसके ऊपर उनको डेमोन्स्ट्रेशन दिए जाएंगे और साथ ही साथ उनको जो है प्रैक्टिकल तौर पे जो है उनको वो सारी चीज़ें समझाई जाएंगी और वहाँ पे उनको करवाई जाएंगी।
जी।
और उसके साथ ये जो सारी चीज़ें वहाँ पे हो जाएंगी और हमारे जो दूसरे ग्यारह सौ जो क्लस्टर हमारे नेचुरल फार्मिंग के हैं वो भी इसके अंतर्गत जो है वो किए जा रहे हैं।
जी, तो सर आपने हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी और हमारे कार्यक्रम में आने के लिए अपना इतना महत्वपूर्ण समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप।
जी तो दर्शकों, आज हमने कार्यक्रम में जाना कि हिम उन्नति योजना किस तरह से किसानों के लिए लाभकारी सिद्ध हो रही है और उसके अलावा और कौन-कौन सी योजनाएँ हैं जो कि किसानों के हित के लिए सरकार ने बनाई हैं। तो आज के कार्यक्रम में केवल इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी अगले अंक में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।